हेलो बच्चों कैसे हैं आप लोग आज हम लोग बात करेंगे फोटो एलेक्ट्रिक सेल के बारे में फोटो एलेक्ट्रिक सेल एक ऐसा डिवाइस होता है जो के लाइट एनर्जी को एलेक्ट्रिकल एनर्जी में कनवर्ट करने का काम करता है ठीक है यह फोटो एलेक्ट्रिक एफेक्ट पे ही बेस्ट होता है क्लियर अब फोटो एलेक्ट्रिक एफेक्ट में हमने देखा था लास्ट क्लास में क्या होता है था कि एक फोटो सेंसिटिव माटेरियल होता था और उस फोटो सेंसिटिव माटेरियल पे लाइट जबा के गि हम बैटरी लगा के पॉजिटिव प्लेट की तरफ उसको एट्रैक्ट कर ले दे थे और उसको एक करेंड का डिरेक्शन दे दे थे तो उसी तरीके का ये एक इस डिवाइस है देखो इसमें ये उसका डाइग्राम है है ना इसमें कि इस तरफ जो है आपको दिखरा होगा ये फोटो एलेक्टिक अफेक्ट का देखें ये है आपका फोटो सेंसिटिव मोटेरियल हाना जोगे बैटरी के निगेटिफ ट्रव मेड्स से जूड़ा है ठीक है और ये देखिये ये है participль जो के बैटरी के पॉजिटिफ तर्मिनल से जुड़ा है इस फोटो सेंसिटिव माटेरियल को और इस एनोड को हम क्या करते हैं एक ग्लास ट्यूब के अंदर बंद कर देते हैं ठीक है वैक्यूम ग्लास ट्यूब है यह काच का वैक्यूम ग्लास ट्यूब के अंदर बंद कर दिया ठीक है अब इसमें जो है ग्लास ट्यूब जो होगा वो आपका ट्रांसपारेंट होगा ताकि लाइट आ सके है ना ऐसा ट्रांसपारेंट ग्लास आपको लेना है दूसरा जो है यह लाइट सेंसिटिव माटेरियल जो है यह प्लेन नहीं है यह कर्व सर्फिस है है ना कर्व सर्फिस इस तरीके से कर्व थेका है एक तरफ मूड़ा हुआ है तैकि जो है लाइट का फोक जो एलेक्टरॉन निकल रहे हैं उन्टर रहे हैं इस एनोड की तरफ एक पॉइंट पे आकर मिलें अगर सर्फिस को हम कर्व कर देंगे सर्फेस को अगर हम कर्व करके बनाएंगे तो यहां से जो भी इलेक्टरॉन निकल रहा है वो एक पर्टिकुलर एक पॉइंट पे सब कसब आके मिलेगा है ना यह कर्व करने का फायदा होता तो इसलिए इस सर्फेस को हमने कर्व किया है ठीक है यह सर्फेस जो है आपका वो कर्व है यह इस में से सारा इलेक्टरॉन कहाँ के एनोड पे आके मिलता है ठीक है तो यह हमने इस तरीके का बनाया है अर्रेंजमेंट और एनोड के रास्ते में एक अमीटर भी लगाया है यह अमीटर क्या बताएगा कितना current flow हो रहा है इधर से ये बताएगा ये आमीटर ठीक है तो ये था आपका construction construction में हमने क्या देखा कि एक glass tube में हमने एक photo sensitive material को रखा और एक anode को रखा photo sensitive material को हमने battery के negative terminal से और anode जिसको plate को लिया था ये plate उसको anode बनाया कैसे battery के positive terminal से जोड़के clear और vacuum glass लेना है आपको और anode के रास्ते में एक आमीटर लगा देना है आमीटर कैसा मिली आमीटर जो के small current को भी measure कर सके तो ये था construction अब working देखिए working में क्या होता है कि यहां से हमने दे दिया voltage voltage जब दे दिया हमने तो ये बन गया positive plate और ये बन गया negative plate clear यहां दिख रहा है आपको अब देखिए अब हम glass इस glass के उपर से एक light ray को fall करवाते हैं जब हम light ray को sufficient light ray यानि threshold frequency से उपर का light ray होगा और इस photosensitive material प्यांके गिरेगा तो यहां से क्या निकलेगा electron electron जो निकलेगा चूंके ये curve surface है तो curve surface है तो सारा का सारा electron कहां प्या करके डिरेक्टरी directly hit करेगा किसको anode को और anode जो है वो है positive और electron की property हम जानते हैं कि negative होता है तो positive और negative में force of attraction का का काम होगा electron को तेजी से ये anode अपनी तरफ खींच लेगा ठीक है और जैसे ही ये इसकी तरफ attract होगा और फिर ये positive terminal की तरफ force of attraction की वज़े से चलाएगा इस वज़े से एक current flow होगा जिसका नाम होता है photo electric current और ये millimeter इसको measure करके बताता है कि कितना current यहां से flow हो रहा है तो इस तरीके से हमने देखा कि light ray light ray को हमने electric current में तबदील कर दिया इस photo electric cell की मदद से तो जैसा हमने definition में देखा था कि photo electric cell एक ऐसा instrument होता है जिसमें कि हम light ray को photo electric current में तबदील करवाते हैं तो ये working है आप पढ़ लेंगे अब देखिए हम लोग application पे चलते हैं इसका application बहुत ही interesting है आप लोगों को अच्छा लेगा पढ़ने में तो देखिए इसका application application आप देखिए street light आप लोगों ने देखा होगा है रास्ते में लगा रहता है street light कई street light में देखते हैं हम कि वो नहीं होता switch नहीं होता है उसके उपर इस तरीके से एक ये लगा रहता है green color का और नीचे में एक बैटरी होती है इस solar plate की वज़ाई से ये जो green color का लगा रहता है इस तरीके से solar plate लगा रहता है और इस solar plate की वज़ाई से ये battery charger होता है और ये charger battery bulb को जलाने का काम करता है ठीक है नीचे जो bulb लगा रहता है अब जो है जब जैसे ही शाम होती है यानि कि लाइट का आना बंद हो जाता है तो लाइट का आना बंद हो जाता है तो ये जो बल्ब है ये ग्लो करने लगता है अब जैसे ही दिन होता है लाइट जब आ जाती है तो लाइट इस solar panel पर पढ़ने लगती है बैटरी भी चार्ज होने लगता है और bulb भी automatically off हो जाता है यह सब possible होता है किसकी वज़ा से फोटो एलेक्ट्रिक सेल की वज़ा से अब फोटो एलेक्ट्रिक सेल में आप इसमें depth में जाना पड़ेगा light dependent resistance होता है जो कि light के आने से उसका resistance बढ़ता यह घड़ता है light आएगा light की वज़ा से उस resistance का उस रेजिस्टर का resistance कम या जादा होता है जिसकी वज़ा से इस circuit में इसके अंदर जो बैटरी के साथ जो circuit होगा उसके अंदर जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है वो आपका active region, cut-off region या saturation region में चला जाता है जिसकी वज़े से यह जो bulb है वो switch off हो जाता है और on हो जाता है इस light की वज़े से light पर ही यह depend करता है सारा कुछ उसी तरीके से आप देखते होंगे बर्गलर alarm बर्गलर alarm क्या होता है कि बड़े बड़े security के लिए जहां पर भी security purpose होता है जैसे कोई MPMLA का घर है तो उन लोगों के घर पे क्या होता है कि main door पे main door पे एक वो लगा रहता है photoelectric cell है ना photoelectric cell लगा होता है और इस photoelectric cell का connection हम कर देते हैं alarm के साथ ठीक है alarm के साथ अब यहां से इस तरफ जो है light का इस तरफ से light जो है यहां इस photoelectric cell पे पढ़ता रहता है जब तक light पढ़ता रहता इस पे current flow होता रहता है सब कुछ normal रहता है लेकिन जैसे ही इधर से कोई आदमी कोई आदमी इधर से ऐसे cross करता है इस gate के पास से तो यह circuit जो है यह break हो जाता है यह circuit जो है यहां से break हो जाता है जिसकी वजह से current जो है इंटरक्ट हो जाता है और यह alarm जो है वो बजने लगता है clear तो इस तरीके से alarm की वजह से जो घर में आदमी है उनको पता चल जाता है कि दर्वाजे पे रात के समय में कोई चोड़ आया है या कोई आया हुआ हुआ है तो वो बढ़ गलर alarm का यह काम है उसी तरीके से आपका traffic signal कंट्रोल भी होता है है ना जहां पर traffic डियर सारे लोग है traffic signal automatic भी उसी तरीके से कंट्रोल होता है फिर उसी तरीके से आपने देखा होगा automatic नल automatic नल में जहां पर हम नल के सामने नीचे पानी नल के नीचे हाथ ले जाते हैं और पानी जो है photo electric cell लगा हुआ है, ऊपर में जो है, वो sensitive material लगा हुआ है, नीचे से light जा रही है, और उपर में वो photo sensitive material लगा हुआ है, जैसे ही हम light और photo sensitive material के बीच में, अपना हाथ लेके जाते हैं, तो circuit break हो जाता है, जिसकी वज़ corrections से पानी गिरने लग जाता है, फिर हम हाँ थटा लेते हैं circuit complete हो जाता है पानी बंद हो जाता है समझे इस तरीके से काम करता है उसी तरीके से automatic doors भी है automatic doors जैसे हम malls वगरा में जाते हैं तो जैसे ही हम दर्वाजे के पास पहुँचते हैं दर्वाजा अपने से खुल जाता है अना कैसे हो पाता है यह तो automatic doors में क्या है कि दर्वाजे के उपर source of light है और नीचे जो है फर्ष पे वो photo sensitive material लगा हुआ है जैसे ही हम इन दोने के बीच में आते हैं तो एक signal sensor को मिल जाता है कि भी आप दर्वाजा खोलना है circuit break हुआ मतलब दर्वाजा खोलना है तो दर्वाजा खोल जाता है फिर जैसे ही हम पार कर जाते हैं इसका मतलब फिर से circuit complete फिर से दर्वाजा बंद हो जाता है समझे उसी तरीके से note counting machine भी है note counting machine में भी एक तरफ photo ये लगा हुआ आचाता है light और दूसरे तरफ photo sensitive material ये तनी वार note पास करता है इन दोनों के बीच से counter जो लगा होता हुआ उसके साथ वो counter one गिन लेता है दो नोट पास किया तो दो गिन लेता है और हम डिस्पले पे देख पाते हैं कि हाँ भी या इतना note है 999 note है तो इस तरीके से है उसी तरीके से इसका इस्तेमाल पहले अब तो नहीं होता है लेकिन पहले इसका इस्तेमाल होता था sound recording में used in sound recording में क्या होता था जैसे यह मान लीजिए आपका यह आपका वो है यह आपका पिक्चर का रील है कि अफिक्चर के रील के दोनों तरफ इसका यहां इस सान को रिकॉर्ड करेStayL को ढूंगा इस साइट और इस सायट और इस साइट हम साउंड को रिकॉर्ड कर लेते ते लड़िए अब जहां जहां पर और इस शसके सामने एक सूर्स आफ लाइट लगा देते थैंञा जहां से लाइट इस पे आके पढ़ता था ठीक है और यह जो हमने शेर्ड किया है यह जो हमने यह एरिया शेर्ड किया है इस एरिया को कहीन पे हम जादा रखते थे और कहीं पे कम रखते थे कहीं पे जादा कहीं पे कम जहां पे आपको लगता था कि डायलोग डिलेवरी बहुत जोर से होना चाहिए वहां पे हम इस एरिया को कम गाढ़ा करते थे यहां पे जो यह एरिया है यह लाइट होता था जादा डार्क नहीं होता था और ज से कया होता था कि हैंध nämरी लाइटा रहा है ये लाइट डार्क वाले में आब्सैर्फ हो जाता था तो जिस की वजह से जो आवाज है वो कम निकलता था अब जहां पर गुस्से वाला सीन है जहां पर इंगरी होकर कि जोर से चिलाना वहां पर यह वाला एरिया अ पर पड़ा तो यह एरिया कम यह है कम डार्क जी मज़ए से लाइट का रिफलेक्शन जो है वह ज्याद़ा को फ्रणोंसिएशन और जोड़ा करे लाथधा तो ये सिस्टम भी इस्टम के जाता था पहले रिकॉर्डिंग में या रिप्रोडक्शन में आवाज के तो यह सब बहुत सारे अप्लिकेशन है फोटो एलेक्ट्रिक सेल के अच्छे अप्लिकेशन है तो हम लोग आज भी इस्तमाल करते हैं उपड़ के छे बाकी यह सात्वा अब इस्तमाल नहीं होता है और इस लेक्चर का जो नोट्स है वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा तब तक के लिए खुश रहिए पढ़ते रहिए